Hello students, last question discuss करेंगे Exercise 8.1 के लिए, क्वेश्चन नंबर 14 क्या कह रहा था? Fibonacci sequence is defined by equation आपके सामने गिवन है एंड फाइंड दिस इक्वेशन। तो फर्स्ट इक्वेशन देखेंगे हम सबसे पहले। देखो फर्स्ट में हमें a1 इक्वल्स टू a2 की वैल्यू हमें 1 गिवन है, ओके, और एक इक्वेशन गिवन है a n equals to a n minus one plus a n minus two, ठीक है। तो यहाँ से मैं किन किन की वैल्यू फाइंड आउट कर सकता हूँ, ए वन ए टू है मेरे पास, ए थ्री फाइंड आउट कर सकते हैं हम यहाँ पे, a three minus one plus a three minus two, a two plus a one, ठीक है, दोनों की वैल्यू 1 है, कितना आ गया ए थ्री का वैल्यू 2 आ गया। नेक्स्ट देखो मैं यहाँ पे 4 पुट कर देता हूँ, यहाँ पर यहाँ 4 पुट किया मैंने तो यहाँ पर 4 पुट करना पड़ेगा, a four minus one, four minus two, a three plus a two, a three की वैल्यू 2 है, ए टू की वैल्यू 1 है, कितना हो गया 4 3, ओके। और क्या निकाल सकता हूँ, ए फाइव भी निकाल सकता हूँ, a five minus one plus a, एक सेकेंड, फाइव माइनस टू हो जाएगा ये, फाइव माइनस वन एंड ये फाइव माइनस टू, कितना हो गया देखो ये a four plus a three, a four की वैल्यू 3 है और थ्री की वैल्यू, ए थ्री की वैल्यू कितनी है 2 है। नेक्स्ट देखो ए सिक्स अगर निकालना हो तो a six minus one plus a six minus two, a five plus a four, a five की वैल्यू 5 है और ए फोर की वैल्यू 3 है, ठीक है। यहाँ तक बताओ मेरे हिसाब से कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखो नेक्स्ट जो फाइंड करना है, फाइंड दिस इक्वेशन। अगर इस इक्वेशन में मैं n इक्वल्स टू 1 पुट करता हूँ फर्स्ट केस में, तो देखो ये इक्वेशन क्या बन जाएगी, a one plus one divide by a one, ठीक है। तो ये हो गया a two by a one, a two की वैल्यू भी 1 है, इसकी वैल्यू भी 1 है, तो यहाँ पर क्या रहेगा आपके पास 1 ही रहेगा। अगर मैं n इक्वल्स टू पुट करता हूँ तो a two plus one upon a two, a three upon a two, a three की वैल्यू कितनी है हमारे पास, देखो बैक साइड में ए थ्री की वैल्यू हमने निकाली है 2 और ए वन की वैल्यू, ए टू की वैल्यू है 1, तो ये 2 आ गया। फिर हम n इक्वल्स टू 3 पुट करते हैं, a three plus one a three, ये हो जाएगा a four upon a three, a four की वैल्यू कितनी है 3 और ए थ्री की वैल्यू कितनी थी हमारे पास, ए थ्री की वैल्यू 2। अब मैं n इक्वल्स टू 4 पुट करता हूँ तो ए हो जाएगा 4 plus one upon a four, a five upon a four, a five की वैल्यू देखो पीछे 5, ए फोर की वैल्यू देखो पीछे, ए फोर की वैल्यू 3, ठीक है। और देखो n इक्वल्स टू 5, लास्ट देखो ये सारी वैल्यूज ही पुट करनी थी आपको इनके अंदर, है ना। A five plus one upon a five, a six divide by a five, a six की वैल्यू देख लो लास्ट यूज हो रही है आपके पास 8 and A five की वैल्यू क्या है आपके पास, फाइव। समझे नहीं समझे? तो आपके पास जो वैल्यूज बन के आ गई हैं वो क्या बन के आ गई, one comma two comma three by two comma five by three comma eight by five. तो बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है यहाँ तक? तो ये होता है कंप्लीट आपके लिए क्वेश्चन नंबर, एक सेकंड, थ्री की वैल्यू टू ही थी ना, हाँ, this is complete exercise 8.1। Next हम मिलेंगे एक्सरसाइज 8.2 के कंसेप्ट के साथ।